आप सब का हमारे चैनल क्या अंदर ट्रेजर पर स्वागत है इस वीडियो में हम आपको बताएंगे मून स्टोन के बारे में यह मून स्टोन है और इसके क्या बेनिफिट्स होते हैं यह हम आपको बताएंगे और यह मिलेगा आपको हमारे साथ शिवागु.com और ओमजा.com पर बिल्कुल जैनियून अथन्टिक लैब सेटिफाइड और साथ में मंतरित भी यह दियाप चाहें तो इसके फायदे क्या है यह हम आपको बताएंगे तुछे इसका फायदे बताते हैं देखे और प्रतिक वैक्ति किसे ना किसी तनाव को चेल रहा होता है बच्छे पढ़ा नहीं करते हैं महिलाएं घर के जिम्मेदारियां नहीं उठाती है पुरुष परिवार का भरण बोसन नहीं कर पाते हैं तो कभी-कभी कारण होता है हमारा चंद्रमा दूशित होना चंद्रमा दूशित होगा तो आपका जो काफिन्स लेवल है वो काफी कम रहेगा तो यह जो रॉल स्टोन है से मौनस्टोन कहते हैं यह चंद्रमा का उपरतन है अग क्यिए यह रॉल है तो इसका प्रभौ काफी अच्छा होता है तो जब आप इसे अपने टेबल पे यह अपने आस पास रखते है तो आपको मानसिक सन्तुलेण हो काफी अच्छा रहता है मानसिक तना और बेचेहनी दोर होती है और साथ ही आपकी जो निर्ने रिनी के छमता है उसमें इंप्रूव्मेंट होता है जब चंदर्मा आपका बुरा हो तो बैवाहिक जीवन पर भी बुरा असर पड़ता है तो हां भी आपके लिए अच्छा ही रहेगा तो कुंडिले में चंदर्मा के सित्यों को मजबूत करने के लिए बहुत सारे उपाई किये जाता है तो इस रत्न को आप अपने टेबल के आसपास अपने बैट के आसपास अपने घर में हॉल में आप इसे रख सकते हैं इसका जो रिजल्ट मिलेगा वो आपको अच्छा मिलेगा तो इससे आपका चंदर्मा मजबूत हो मांसित्त नौदूर होंगे निर्ले निर्ने के चंता में व्रेदी होगी पॉंफिंस लेविल काफी अच्छा होगा और आपके अंदर की जो क्रिटिविटी है वो निकल के बाहर आएगी कैरियर तो बनेगा ही बनेगा और प्लस नकर आत्म कुर्जा से आपको चुटकारा मिलता है नेगेटिव एनरजी से और जब आपका आत्म विश्वास मजबूत होगा तो आप हर छेत्र में सफलता पाएंगे करकर राशी के स्वामी चंदर माय है तो ऐसे में इस राशी के लोग बेना सोचे मून स्टोन अपने घर में ज़रूर रख सकते हैं इससे आपको फायदा होगा आपके अंदर की चिपीव के डिविटी बाहर आएगी तो धन्यवाद आप सबका हमारे चैनल पर स्वागत है आप हमारे चैनल पर सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट देशिए धन्यवाद